नमस्कार, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत अभिनंदन करते हैं, स्वागत करते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि नीतीश कुमार जी मंत्रिमंडल विस्तार के बाद बड़ी खुश थे। ऐसी खुशी उन्होंने तब भी जाहिर की थी जब वो पहली बार सरकार बनाए थे, दूसरी बार सरकार बनाए थे, तीसरी बार सरकार बनाए थे, चौथी बार सरकार बनाए थे, पांचवी बार, छठी बार, सातवीं बार भी सरकार बनाए थे, तो वो खुशी नजर आ रहे थे। लेकिन 2020 के चुनाव परिणाम के बाद जो सरकार का गठन हुआ था उसमें नीतीश कुमार के चेहरे के जो भाव थे कुछ और कह रहे थे, लेकिन इस बार के भाव थोड़ा सा बदले हुए थे। लेकिन हम उस भाव की बात नहीं आपसे करने जा रहे हैं। हम करने जा रहे हैं कि मंत्रिमंडल विस्तार में नीतीश कुमार से एक बार फिर से चूक हो गई, जैसी चूक उनको मंत्रिमंडल गठन के वक्त हुई थी, जब उन्होंने अपने साथ कुल चौदह मंत्रियों को शपथ ग्रहण कराया था और शपथ ग्रहण के बाद ही बवाल मच गया था। अभी विभाग के बंटवारे हुए ही थे कि नीतीश कुमार पूरी तरह से बैकफुट पर आ गए थे और उन्हें अपने मंत्री जी को हटना पड़ा, हटाना पड़ा था, या ये कह लें कि मंत्री जी ने स्वतः इस्तीफा देकर के अपने आप को अलग कर लिया था, जिसे कि नीतीश कुमार की जमकर किरकिरी हुई थी और कहा गया था कि ऐसे भ्रष्टाचारी को जो भागा भागा फिर रहा हो उसे मंत्रालय में शामिल करके क्या कुछ करेंगे। आपको बहुत सारी बातें सुनने को मिली थी उस समय कि जानबूझ के किया गया था, नीतीश कुमार को बदनाम करने के लिए किया गया था, लेकिन इस बार फिर से कुछ ऐसी ही बातें सामने आ रही हैं। हड़बड़ी में और फिर समीकरण बैठाने के चक्कर में नीतीश कुमार से एक बार फिर चूक हो गई है या फिर उनसे चूक करा दिया गया है। एक तस्वीर जैसे ही आई, चर्चा का बाजार गर्म हो गया। तस्वीर थी नीतीश कुमार के सबसे करीबी अशोक चौधरी के साथ बीएसपी के एकमात्र विधायक, जो कि अब जदयू के हो गए हैं, मंत्रालय में शामिल भी कर लिया गया है, अल्पसंख्यक कल्याण विभाग उन्हें दिया गया है। उनके आरोपी होने और कई तरह की दफाओं में उन पर केस होने की बात को लेकर के, एफआईआर दर्ज होने की बात को लेकर के अब मामला फिर से एक बार चर्चा का विषय बन गया है। आपको बता दें कि अल्पसंख्यक एक भी जीत करके इस बार जदयू से नहीं आए थे। ऐसी स्थिति में नीतीश कुमार पर भारी दबाव था और भारतीय जनता पार्टी भी दबाव बना रही थी कि हमने जो टास्क दिया था वो टास्क नीतीश कुमार पूरा नहीं किए। अल्पसंख्यक समाज नीतीश कुमार से दूर हो रहा है, इसका भी आरोप लग रहा था और इसको पूरा करने के लिए नीतीश कुमार ने आनन फानन में अशोक चौधरी द्वारा लाए गए पार्टी में जमा खान, जो बीएसपी के एकमात्र विधायक थे, चैनपुर से उन्होंने जीत दर्ज की थी और उसके बाद उन्हें पार्टी की सदस्यता या फिर कहा जाए पार्टी में शामिल किया गया और उन्हें मंत्रिमंडल में शामिल भी कर लिया गया है। उन पर बहुत सारी दफाएं लागू हैं जो कि संगीन मामलों से जुड़े हुए दफा हैं। अगर बात करें उन पर दफा की तो जो आंकड़े बता रहे हैं, जो हमारी रिपोर्ट बता रही है, उस रिपोर्ट के हिसाब से उन पर एक सौ सैंतालीस, एक सौ अड़तालीस, एक सौ उनचास, तीन सौ चौबीस, तीन सौ तेईस और तीन सौ सात तक के मुकदमे दर्ज हैं। इन मुकदमों में आपको पता है कि चुनाव के समय में वो भागे भागे फिर भी रहे, फिर रहे थे, फिर उन्हें चुनाव, उन्होंने चुनाव लड़ा, जीते भी। अब मेवालाल के बाद एक और भ्रष्टाचारी और आरोपी को शामिल करने का जेडीयू पर आरोप लग रहा है और उस नीतीश कुमार पर जो क्राइम, करप्शन और कम्युनलिज्म को लेकर के जीरो टॉलरेंस की बात करते हैं। कुछ दफा ऐसे भी हैं जिसको अगर विस्तार से हम बताएं तो आपको लगेगा कि नीतीश कुमार का ट्रिपल सी पूरी तरह से ध्वस्त हो गया है। एक सौ सैंतालीस दंगा फसाद कराने का आरोप है जो जमा खान पर लगा हुआ है। एक सौ अड़तालीस की अगर बात करें तो घातक हथियारों के साथ दंगा भड़काने और इस तरह का प्रदर्शन करने का आरोप है। वहीं अगर बात करें एक सौ उनचास की तो कानून के विरुद्ध आचरण करने का यह आरोप लगा हुआ है। वहीं अगर बात करें हम धारा तीन सौ तेईस की तो तीन सौ तेईस भी जानबूझकर किसी को चोट पहुंचाने का संगीन मामला है। आप पूरे होशो हवास में जानबूझकर किसी को मारते पीटते हैं, उसका धारा है तीन सौ चौबीस और ये सभी संगीन मामले हैं। अगर बात करें तीन सौ सात की तो आप समझ रहे हैं कि यह है अटेम्प्ट टू मर्डर, यानी कि हत्या के इरादे से किसी पर हमला करने का आरोप है। और ऐसे आरोप के आरोपी को यदि मंत्रिमंडल में शामिल करते हैं जिस पर ये सारे आरोप हों, तो निश्चित रूप से नीतीश कुमार के सुशासन, न्याय के साथ विकास और क्राइम, करप्शन और कम्युनलिज्म के खिलाफ मुहिम चलाने वाले नेता के रूप में, समाजवादी नेता के रूप में छवि को धूमिल करती है। देखने वाली बात होगी कि एक बार फिर से क्या कुछ निकल करके सामने आता है और विपक्ष इस पर कितना हमलावर होता है। जमा खान के मंत्रिमंडल में शामिल होने के बाद एक बार फिर से नीतीश कुमार सवालों के घेरे में आ गए हैं। क्या कुछ होता है आगे और कितना हमलावर होता है विपक्ष, ये तो आगे पता चलेगा, लेकिन इतना जरूर है कि नीतीश कुमार को एक बार फिर से दाग मिटाने मिटाते फिर से दागदार हो गए हैं। जुड़े रहें Bharat Live के साथ, खबरों का सिलसिला लगातार जारी है। नमस्कार। अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।